Welcome दोस्तों, एनवायरनमेंट के कंटिन्यूएशन लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। आज के लेक्चर में हम रेडियो एक्टिव वेस्ट और ई वेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। हम ये पढ़ेंगे कि ये होते क्या हैं और इनको कैसे मैनेज किया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं रेडियो एक्टिव वेस्ट के साथ। दोस्तों, सबसे पहले हम ये समझते हैं कि आखिर रेडियो एक्टिव वेस्ट होता क्या है। रेडियो एक्टिव वेस्ट समझने के पहले हम रेडियो एक्टिव मटेरियल समझते हैं। रेडियो एक्टिव मटेरियल वैसा एटम होता है, ऐसा मटेरियल होता है जिससे कि अल्फा, बीटा और गामा रेडिएशंस निकलते हैं। इससे डिटेल्स में आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप बस ये याद रखें कि जो रेडियो एक्टिव एटम्स होते हैं वो डीके करते हैं नेचुरली, ये नेचुरल प्रोसेस है, और उनसे अल्फा, बीटा और गामा रेडिएशंस निकलते हैं। इतना आपके लिए काफ़ी है किसी भी एग्जाम में, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। रेडियो एक्टिव मटेरियल हमने समझ लिया है, अब हम समझते हैं रेडियो एक्टिव वेस्ट क्या होता है। रेडियो एक्टिव वेस्ट उस तरह का वेस्ट है जो कि रेडियो एक्टिव मटेरियल कैरी करता है, इसलिए मैंने आपको पहले रेडियो एक्टिव मटेरियल समझा दिया है। रेडियो एक्टिव मटेरियल कैरी करने वाला वेस्ट को रेडियो एक्टिव वेस्ट बोलेंगे। रेडियो एक्टिव वेस्ट आखिरकार बनता कैसे है इस एनवायरनमेंट में? तो रेडियो एक्टिव वेस्ट जो होता है, बहुत सारी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की प्रोसेसेस होती हैं, जैसे कि न्यूक्लियर मेडिसिन हो गया, जैसे कि न्यूक्लियर रिसर्च हो गया, न्यूक्लियर पावर हो गया, न्यूक्लियर वेपन्स हो गया, उन सब का बाई प्रोडक्ट होता है रेडियो एक्टिव वेस्ट। इन सब का क्या होता है, जो भी न्यूक्लियर इंडस्ट्रीज होती हैं जो कि न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को यूज़ करती हैं, इन सब का बाय प्रोडक्ट होता है न्यूक्लियर वेस्ट। इसका कंपोजिशन देख लेते हैं अब। कंपोजिशन हो जाता है इसका सीजियम 137 और स्ट्रॉन्शियम 90, लेकिन कुछ केसेस में प्लूटोनियम भी होता है। उसको क्या बोला जाता है, trans uranic waste. Trans uranic यानी एटॉमिक नंबर जिसका यूरेनियम से ज़्यादा हो, ट्रांस यूरेनिक। ट्रांस यूरेनिक मतलब एटॉमिक नंबर जिसका यूरेनियम से ज़्यादा हो। तो हमने क्या क्या पढ़ा अभी? सबसे पहले हमने समझा कि रेडियो एक्टिव मटेरियल क्या होता है। रेडियो एक्टिव मटेरियल के अंदर क्या होता है कि जो रेडियो एक्टिव एटम्स होते हैं वो नेचुरल प्रोसेसेस के थ्रू अल्फा, बीटा और गामा रेडिएशंस रिलीज करते हैं। नेचुरल प्रोसेस है, इसके अंदर रेडिएशंस होते हैं, बहुत ही हार्मफुल इम्पैक्ट होता है इसका आदमी के बॉडी के ऊपर और एनवायरनमेंट के ऊपर भी। तो रेडियो एक्टिव मटेरियल के बाद हमने ये समझा कि रेडियो एक्टिव वेस्ट क्या होता है, वैसे वेस्ट जिसके अंदर रेडियो एक्टिव मटेरियल हो। उसके बाद हमने समझा कि रेडियो एक्टिव वेस्ट बनता कैसे है, तो वो बाय प्रोडक्ट होता है, यानी कि वो बहुत सारे जो न्यूक्लियर प्रोसेसेस होते हैं, जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का यूज़ करती हैं, उसके थ्रू वो प्रोड्यूस होता है, जो आपका रेडियो एक्टिव वेस्ट होता है। फिर हमने उसका कॉम्पोजिशन देखा, जैसे सीजियम 137, स्ट्रॉन्शियम 90, प्लूटोनियम भी कुछ केसेस में हो सकता है, जिसको कि ट्रांस यूरेनिक वेस्ट बोलते हैं, जिसका ट्रांस यूरेनिक वेस्ट मतलब जिसका एटॉमिक नंबर यूरेनियम से ज़्यादा हो। इतना तो हमने समझ लिया है।
अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इनका डिस्पोजल हम कैसे करें, इनको मैनेज हम कैसे करें। वेस्ट तो बन चुका है, अगर हम उसे मैनेज नहीं करते हैं तब तो बहुत ज़्यादा हार्मफुल इम्पैक्ट डालेगा वो एनवायरनमेंट के ऊपर, इसीलिए हमें उसे मैनेज करना ज़रूरी है। तो हम उसे मैनेज करें कैसे आखिरकार? तो उसके मैनेजमेंट के बहुत सारे प्रोसेस हैं जो कि हमने यहाँ दे रखा है। सबसे पहला है अबव ग्राउंड डिस्पोजल। इसमें क्या करते हैं हम, इसमें एक स्टील सिलेंडर लेते हैं, बहुत ही जो आपका स्टील सिलेंडर जो होता है बहुत ही ज़्यादा मोटापे वाला उसका स्किन होता है, यानी थिकनेस उसकी बहुत ज़्यादा होती है, और उसके अंदर उसको सील करके फिर उसे हम कहीं पे डिस्पोज कर देते हैं। यहाँ पे बहुत क्लियर सी बात है, अबव ग्राउंड डिस्पोजल है, ऐसे ही तो छोड़ नहीं देना है ग्राउंड के ऊपर। तो स्टील सिलेंडर लेंगे, उसकी थिकनेस बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, उसके अंदर पैक करेंगे हम जो भी न्यूक्लियर वेस्ट है हमारा, और फिर उसे अबव ग्राउंड डिस्पोज कर देंगे कहीं पर, ताकि वो उसको छेद करके निकल ना पाए। दूसरा है जियोलॉजिकल डिस्पोजिशन। जियोलॉजिकल डिस्पोजल में क्या होता है कि कोई स्टेबल ग्राउंड फॉर्मेशन लेते हैं हम, स्टेबल ग्राउंड फॉर्मेशन, स्टेबल नहीं होगा तो क्या होगा, स्टेबल जियोलॉजिकल फॉर्मेशन। स्टेबल नहीं हो तो होगा तो क्या होगा दोस्तों, स्टेबल नहीं होगा तो अगर मान लीजिए वहाँ पे फॉल्ट है, फॉल्ट के केस में क्या होगा कि अगर फॉल्ट है तो वहाँ पर फॉल्ट से निकलना शुरू हो जाएगा खुद से ये वेस्ट। तो स्टेबल होना चाहिए, स्टेबल जियोलॉजिकल फॉर्मेशन। अगर स्टेबल है जियोलॉजी वहाँ की तो वहाँ पे आप डाल सकते हैं और वो स्टेबली वहाँ पे रह पाएगा, नहीं तो वो मटेरियल जो है वो बाहर आ जाएगा, अबव ग्राउंड आ जाएगा और उसका फिर बहुत ही हार्मफुल इम्पैक्ट होगा। अगला मेथड है ट्रांसम्यूटेशन। ट्रांसम्यूटेशन के अंदर क्या करते हैं, जो हेवी ड्यूटी आपके न्यूक्लियर वेस्ट होते हैं उनको रिड्यूस किया जाता है, उनको ट्रांसम्यूटेट किया जाता है। किस फॉर्म में? शॉर्ट लिव्ड न्यूक्लियर वेस्ट के फॉर्म में, शॉर्ट लिव्ड न्यूक्लियर वेस्ट के फॉर्म में। इसको आप याद रख लें, शॉर्ट लिव्ड न्यूक्लियर वेस्ट, यानी कि ऐसा हो जाता है कि आपका जो न्यूक्लियर वेस्ट है वो शॉर्ट लिव्ड हो जाता है, यानी कि वो बहुत जल्दी फिर धीरे धीरे डिकम्पोज कर जाता है। लॉन्ग न्यूक्लियर वेस्ट क्या होगा, लॉन्ग लिव्ड न्यूक्लियर वेस्ट जो बहुत ही लंबे टाइम तक अपना रेडिएशन रिलीज करता रहेगा। ये हो गया हमारा। उसका स्पेस डिस्पोजल, नाम से ही समझ में आ रहा होगा, स्पेस में डिस्पोज कर दिया। लेकिन इसमें एक बहुत ज़्यादा बड़ा खतरा है। खतरा ये है कि लॉन्च व्हीकल जो होते हैं उनके फेलियर के चांसेस ये बहुत बढ़ा देता है। लॉन्च व्हीकल्स हैं, सैटेलाइट लॉन्च करना है हमें, कुछ लॉन्च करना है, तो जो सैटेलाइट लॉन्च करना है उस व्हीकल से अगर ये टकरा जाए तो उसमें बहुत ज़्यादा खतरा ये उस व्हीकल के लिए क्रिएट कर देता है। ये भी आप समझ सकते हैं कि न्यूक्लियर वेस्ट है, रेडिएशन रिलीज कर रहा है, तो वो भी अपने आप हार्मफुल इम्पैक्ट डाल सकता है किसी भी लॉन्च व्हीकल के लिए। लास्ट है रीयूज़, उसको बार बार यूज़ करना, नाम से एक बिल्कुल क्लियर है कॉन्सेप्ट। तो हमने पांच तरीके देखे हैं, इन तरीकों से रेडियो एक्टिव वेस्ट को मैनेज कर सकते हैं। चलते हैं अब इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट की तरफ। इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट यानी कि ई वेस्ट भी जिसे हम बोलते हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि ई वेस्ट होता क्या है। तो जैसे आपका लैपटॉप हो गया, आपका मोबाइल हो गया, इन चीज़ों को हम इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट बोलते हैं, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जब ख़त्म हो जाते हैं, जब उनका पर्पस ख़त्म हो जाता है, उनकी लाइफ साइकिल ख़त्म हो जाती है, तो उन्हें डिस्कार्ड कर दिया जाता है। अब हम देखते हैं इसमें कॉम्पोजिशन क्या-क्या होते हैं। Lead, cadmium, beryllium, brominated flame retardants, ये सारे हैं आपके इसके कॉम्पोजिशन। अब इसका हार्मफुल इम्पैक्ट क्या है? हार्मफुल इम्पैक्ट इसका बहुत खतरनाक इम्पैक्ट है। ये सीधे आपके डीएनए पे अटैक करता है, आपके ही नहीं एनिमल किंगडम के भी डीएनए पे अटैक कर सकता है ये, और इस तरीके से बहुत ज़्यादा हार्मफुल इम्पैक्ट डालता है ये ecology के ऊपर। तो आपको क्या करना है, अच्छे से उसको रिसाइकलिंग साइकिल में डालना है उसको, ताकि वो रीयूज़ हो पाए, वो रिसाइकल हो पाए और रीयूटिलाइज हो पाए। दोस्तों अब हम समझते हैं ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स। ये 2016 में आया था। इसके अंदर एक एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी आई थी। ये क्या है मैं अभी समझाता हूँ आपको। दूसरा जो पॉइंट है उसके अंदर ये है कि मैन्युफैक्चरर जो मैन्युफैक्चर करता है, डीलर जो कि बेचता है, जो कि रिफर्बिश करता है, रिफर्बिशर, और प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन पीआरओ जिसको बोलते हैं, यानी कि जो भी प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो भी बना रहे हैं उसे, उनको एडिशनल स्टेक होल्डर्स बना दिया गया है। यानी कि जो वो, जो भी आपके मैन्युफैक्चरर हैं, डीलर हैं, रिफर्बिशर्स हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, उन सबको मिल करके साथ में काम करना है ताकि जो ई वेस्ट है वो रिसाइकिल हो पाए, रीयूज हो पाए। एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसका क्या मतलब हम ये समझते हैं। इसके अंदर क्या होता है, जो प्रोड्यूसर होता है आपका, प्रोड्यूसर आपको अब जिम्मेदार है कि वो रिकलेक्ट करेगा आपका मोबाइल, जो पुराना मोबाइल है। पहले तो आप भी जिम्मेदार हैं कि आप अपना पुराना मोबाइल जो है वो वापस जाके देंगे, वो ऐसे ही फेंक नहीं देंगे किसी भी डस्टबिन में। तो आपको जा कर के देना है किसी शॉप को, या तो डीलर को, या तो रिफर्बिशर को। वो आपका मोबाइल लेगा, वो आपका मोबाइल देगा प्रोड्यूसर को। प्रोड्यूसर की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मोबाइल को रिसाइकलिंग साइकिल में डाल दें। रिसाइकलिंग साइकिल यानी कि मोबाइल को रिसाइकलिंग के जो पूरे प्रोसेस है उसके अंदर डाल दें। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, होपफुली आपको क्लियर हो गया होगा। मैं आपके लिए रिपीट भी कर देता हूँ। ये एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी जो प्रोड्यूसर है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई है कि मोबाइल को वापस लेगा जो पुराने मोबाइल्स हैं, और उसको रिफर्बिश करने का जो जिम्मेदारी है उसमें भी उसका इंपॉर्टेंट रोल आ गया है। ठीक है दोस्तों, अब हम ये देख लेते हैं इनके टारगेट्स क्या-क्या हैं। 30% of the quantity of waste generation during the first 2 years of implementation of rules, followed by 40% during the third and fourth years, 50% during fifth and sixth years, 70% during seventh years onward. दोस्तों इसका क्या मतलब है? बात यह है कि अगर मान लीजिए 100 यूनिट वेस्ट हर साल प्रोड्यूस हो रहा है, 100 यूनिट इलेक्ट्रिक वेस्ट, तो पहले 2 साल में 30 यूनिट को रिसाइकिल कर लिया जाएगा। तीसरे चौथे साल में 40% यानी 40 यूनिट को रिसाइकिल कर दिया जाएगा। 50 परसेंट फिफ्थ और सिक्स्थ ईयर्स में, यानी कि 50 यूनिट को फिफ्थ और सिक्स्थ ईयर में, और 70 यूनिट से ऊपर हर साल होना चाहिए रिसाइकिल सेवेंथ ईयर ऑनवर्ड। यानी 2016 से ये रूल स्टार्ट हुआ है, तो इम्प्लीमेंटेशन के सात साल बाद से 70 percent of the electronic waste इनको आपको रिसाइकिल कर ही लेना है। तो दोस्तों आपको होपफुली अच्छे से समझ में आ गया होगा न्यूक्लियर वेस्ट और इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट। इस लेक्चर में इतना ही। अगर ये लेक्चर आपको पसंद आया है तो इस लेक्चर को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इसी तरह के और करंट इश्यूज से अपडेटेड रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.